हेलो बच्चों, very good morning to all of you. आपका तहे दिल से स्वागत है Vidya's Masti ki Pathshala में। आज हम इस वीडियो से कवर कर रहे हैं Maharashtra board स्टैंडर्ड 10th का science and technology part 2 Heredity and evolution. जो आपका फर्स्ट फर्स्ट चैप्टर है Heredity and evolution, वो हम कवर कर रहे हैं इस वीडियो में। जो आपके बुक में दी है टॉपिक्स डाटा वही सेम लिया है मैंने किताब में से, लेकिन जो कुछ इम्पोर्टेंट डाटा है सिर्फ वही लिया है और वही आज हम इस वीडियो से कंसेप्ट क्लियर, क्लियर करेंगे। पहले हम कंसेप्ट क्लियर करेंगे, फिर हम धीरे-धीरे आगे बढ़ते जाएंगे नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो हमें रट्टाबाजी नहीं करना है, पहले से हमने कंसेप्ट समझने हैं, ठीक है। तो अभी हमारा पहला टॉपिक क्या है, heredity and changes. Heredity and hereditary changes. Heredity मतलब क्या होता है? Heredity मतलब वंशागति या फिर आनुवांशिकता कहते हैं। जैसे कि कुछ कैरेक्टर्स ऐसे होते हैं जो हमारे दादाजी में से हमारे पेरेंट्स में आ जाते हैं, फिर हमारे पेरेंट्स में से हम में या फिर हमारे भाई बहन में आ जाते हैं। तो ये ऐसे क्यों होता है कि कुछ कैरेक्टर सेम दादाजी में से हम, हम में, दादाजी में से बोलो या फिर दादी जी में से बोलो, फिर पापा में से हमारे में आ जाते हैं। जैसे कुछ लाइसेंस होते हैं, दाग होते हैं, या फिर हम देख सक-, देख सकते हैं कि हमारी नाक अपने पापा के जैसे होती है, होती है या फिर मम्मी के जैसी होती है। वो तो उन्होंने कैसे ऐसे काट के तो नहीं दी है कि ये, ये मेरी नाक तुम ले लो, वो तो उन, उनके जीन्स में से हमारे जीन में आई है। तो ये जो, ये जो ट्रांसफ़र रहता है, इस ट्रांसफ़र को हम क्या कहते हैं, हेरिडिटी। इसको क्या बोलते हैं हम, हेरिडिटी। तो हेरिडिटी की बेसिक डेफिनेशन क्या है? Heredity is the transfer of biological characters from one generation to other via genes. Genes के माध्यम से एक पीढ़ी में से दूसरी पीढ़ी में, दूसरी पीढ़ी में से तीसरी पीढ़ी में, ऐसे जनरेशन टू जनरेशन ये जीन्स ट्रांसफ़र होते हैं और इस ट्रांसफ़र में से ये कुछ कैरेक्टर्स भी ट्रांसफ़र होते हैं और इस ट्रांसफॉर्मेशन को हम क्या बोलते हैं, हेरिडिटी। और इस चेंजेस को हम क्या बोलेंगे, हेरिडिटरी चेंजेस बोलेंगे, ठीक है। जैसे अभी हम इस, इस डायग्राम में बताते हैं कि ये, ये कुछ एक आदमी है, एक, इस एक आदमी के जीन्स ये, ये एक इंसान में गए, फिर ये एक इंसान में गए। जैसे मान लेते हैं कि ये हमारे दादाजी है, दादाजी में से कुछ जीन्स हमारे पप्पा में गए और कुछ चीज़ें हमारे, कुछ जीन्स हमारे चाचा के इसमें गए।
फिर हमारे पापा में से हम में या फिर हमारे सिबलिंग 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 में आ गए। फिर इसमें भी ऐसे ही है सेम पैटर्न, चाचा जी में से कुछ हमारे सिबलिंग्स में आ गए, ठीक है, मतलब शायद ये उनके लड़का लड़की है उनमें से ट्रांसफ़र हो गए। तो ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है जीन्स का one generation to another generation, this is called as what, heredity. जैसे यहाँ पे इस इस डायग्राम में देखिए, इस डायग्राम में क्लियर दिखेगा कि ये एक बच्चा है और ये ये और ये उनके पेरेंट्स है, ये मम्मी है और ये पप्पा है। तो इस बच्चे के देखो आई सेम टू सेम पप्पा जैसे है, लेकिन हेयर मम्मी के जैसे है, हाँ ठीक है। और कुछ ये देखो हाइट हाइट मम्मी की मम्मी के जैसी हो गई है और ईयर्स पप्पा के जैसे हो गए, ठीक है। तो ये कुछ कैरेक्टर्स पप्पा के जैसे है और कुछ कैरेक्टर मम्मी के जैसे है। तो ये जो जनरेशन टू जनरेशन ये जो जीन्स ट्रांसफ़र होते हैं, तो इस जीन्स के ट्रांसफ़र की वजह से चेंजेस आते हैं, तो उसको बोलते हैं हम हेरिडिटी। आई होप आपको ये ये कंसेप्ट क्लियर हो गई। बस इतना ही है कि heredity is the transfer of biological characters from one generation to another via genes. तो अब आप बोलोगे कि ma'am what is meant by genes, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं कि what is meant by genes. हाँ, तो देखिए अब इसकी तरफ अभी फ़िलहाल ध्यान मत दीजिए क्योंकि ये अभी आपको फ़िलहाल समझ में नहीं आएगा। ये इधर रफ साइड में देखिए, हमारे बॉडी में ये सेल रहता है। अभी आपने ये प्रीवियस स्टैंडर्ड में ही सीखा होगा, सेल रहता है। सेल में क्या रहता है, न्यूक्लियस रहता है, ठीक है। और भी अदर अदर एक्स्ट्रा थिंग्स रहती है, लेकिन अभी हम सिर्फ इतना पढ़ेंगे, ठीक है। ये क्या है, न्यूक्लियस है, ठीक है, N for nucleus, okay. So अगर हम और ये न्यूक्लियस में भी और कुछ सम थिंग्स रहते हैं, ठीक है। तो ये ये देखिए, ये यहाँ पे अभी ये है ब्लू जो कलर वॉयलेट कलर का है वो क्या है, सेल है, ठीक है। ये न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस में भी ये एक्स लाइक शेप्स रहते हैं। एक्स लाइक शेप, इस एक्स लाइक शेप को क्या बोलते हैं, क्रोमोसोम। तो ये न्यूक्लियस में सिर्फ एक ही क्रोमोसोम रहता है क्या, नहीं, तो ये कितने रहते हैं, टोटल फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम्स रहते हैं, फोर्टी फोर्टी सिक्स। लेकिन ये एक, ये मतलब ऐसे ये एक हो, हो गया क्या, नहीं, सिर्फ ये एक, एक क्रोमोसोम हो गया और ये दूसरा। तो हमेशा दो क्रोमोसोम ऐसे पेयर्ड फॉर्म में रहते हैं, ठीक है। मतलब फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम यानी कितने पेयर्स, टोटल ट्वेंटी थ्री पेयर्स। ये कितने सेल में कितने पेयर्स रहते हैं, ट्वेंटी थ्री पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स रहते हैं। तो ये क्रोमोसोम हो गया एक, ठीक है। तो इसको ये it is a thread like structure. अगर हम इसको ऐसे खींचेंगे, यहाँ से खींचेंगे, ये अपने आईज से, नेकेड आईज से नहीं दिखता, ये सब माइक्रोस्कोप में देखना हो, देखना पड़ता है। तो अगर हमने इसको एक साइड से ऐसे खींच लिया तो फिर इसका और ये ऐसे थ्रेड बाहर निकल जाएगा, हम्म, लंबा सा। तो ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर को हम क्या बोलेंगे, ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर को हम बोलेंगे डीएनए। क्या बोलेंगे हम? डीएनए, ठीक है, समझ, समझ में आ गया? डी इधर लिख देती हूँ, ठीक है, डीएनए। फिर अगर इस डीएन, डीएनए को, ये यहाँ तक हो गया डीएनए, अगर इस डीएनओ, डीएनए को भी हम अगर लंबा खींचेंगे तो फिर ये ऐसे कुछ दिख रहा है, ये ऐसे कुछ स्ट्रक्चर, ऐसे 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 कुछ स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसमें कुछ ऐसे लाइंस है, तो इस स्ट्रक्चर को हम क्या बोलेंगे? इस स्ट्रक्चर को हम बोलेंगे जीन। तो अभी हमने पिछले स्लाइड में देखा ना कि जीन्स ट्रांसफ़र होते हैं पेरेंट्स में से, और फिर उसकी, उसी की वजह से जो, जो कुछ कैरेक्टर्स है हमारे पेरेंट्स में है वही सेम कैरेक्टर्स हमारे में आ जाते हैं, तो वो वाया जीन्स आ जाते हैं। तो समझ में आ गया ये जीन्स क्या होता है, कैसे दिखता है, ठीक है। और अभी हम आगे देखते हैं, अभी फ़िलहाल तो ये क्रोमोसोम की स्लाइड थी, ठीक है, इसमें हमने क्रोमोसोम की कंसेप्ट समझी। ये अभी आपके टेंथ के किताब में नहीं है, सिर्फ मैंने ये कंसेप्ट समझाने के लिए है, क्योंकि अगर आप डायरेक्टली डीएनए पढ़ोगे, आरएनए पढ़ो, पढ़ोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैंने सिर्फ ये समझाने के लिए स्लाइड ली है, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं अभी। ओके, सो इसमें क्या है लिए है मैंने साइंटिस्ट जो आपके किताब में है। ओके, तो फर्स्ट, फर्स्ट साइंटिस्ट कौन है? 1806 में जॉन Gregor Mendel. इन्होंने किसकी खोज की है? तो modern genetics की। जेनेटिक्स मतलब जो, जो हम जीन्स में कुछ चेंजेस करते हैं उसकी वजह से जो चेंजेस आ जाते हैं उसको, उसको क्या बोलते हैं? जेनेटिक्स, ठीक है। जैसे कि एक मिनट स्लाइड ले लेती हूँ मैं ब्लैंक वाली। हाँ, अभी ये ब्लैंक स्लाइड में देखिए, ये अगर एक ये है अपना डीएनए, ठीक है, ओके। सो अगर मान लीजिए कि इस पार्ट में ये, ये अपने पेरेंट का डीएनए है, ओके, पेरेंट का मान लो पिताजी का है या फिर मदर का, आपको जो चाहिए वो, ठीक है। ये डीएनए इस पार्ट में कुछ गड़बड़ है, इस इतने पार्ट में कुछ गड़बड़ गड़बड़ मानो, मान लो कि उनको डायबिटीज़ है, ठीक है, डायबिटीज़ है, तो ये, ये डीएनए, ये जीन अगर उनके बच्चों में आ गया तो फिर उनको भी सेम वही प्रॉब्लम होगा, ठीक है, राइट। तो साइंटिस्ट क्या करते हैं कि इस पार्ट में गड़बड़ी है ना, तो फिर इतना पार्ट वो काट लेंगे। हाँ, सही सुन रहे हैं आप, इतना पार्ट हम वो कैंची से काट लेंगे और फिर इसकी जगह पे कुछ वो दूसरा एलिमेंट ऐड करेंगे, मतलब दूसरा जीन ऐड करेंगे जो कि सही है, जो बिल्कुल सही वर्क कर रहा है। और फिर ये जो सुधरा हुआ डीएनए है वो असली डीएनए में जोड़ देंगे। तो ये पेरेंट्स में से जो डीएनए आ गया तो वो फिर कौन सा वाला डीएनए आ गया, अच्छा वाला डीएनए आ गया, ठीक है। इसमें, इसमें डायबिटीज़ होगा क्या, तो नहीं होगा। तो ये जो जेनेटिक्स है, ये जो हमने कुछ बदलाव किए हैं जीन्स में, इसको बोलते हैं जेनेटिक्स। तो ये जो मॉडर्न, modern genetics है, तो इन, इस modern genetics की खोज किन्होंने की है, ये जॉन Gregor Mendel इन साइंटिस्ट ने, इसीलिए और ये इम्पोर्टेंट है। अ, इस, इसके लिए उनको नोबेल प्राइज़ वगैरह भी मिला है, इसलिए आपको कैसे विजुअलाइजेशन से ज़्यादा याद में रहता है। और ये इम्पोर्टेंट साइंटिस्ट है, ये हमें याद रखने ही रखने हैं, इसलिए मैंने इनका फ़ोटो वगैरह लगा लिया है ताकि आपको याद रहे अच्छे से, ठीक है। बाकी साइंटिस्ट की भी नाम याद रखने हैं, अगर आप तीन चार बार पढ़ लोगे तो फिर ईजीली याद रह जाएगा, ओके, ठीक है। तो 1901 में ह्यूगो, हाँ 1901 में ह्यूगो डी व्राइज, इन्होंने म्यूटेशनल थ्योरी के बारे में बताया है। कौन सी theory? Mutational theory. Mutational theory, अभी mute, what is mean by mutation, ये हम आगे बढ़ते हैं। अभी हम सिर्फ किन साइंटिस्ट ने किसकी खोज ली है सिर्फ वो बताती हूँ, ठीक है। देन 1902 में वॉल्टर एंड सुट्टोन, इन्होंने क्या किया, pair chromosome in the cells of grasshopper, it was proved that genes are carried via chromosome. तो अभी हमने लास्ट स्लाइड में देखा था कि what is meant by chromo, chromosome, chromosome यानी ये एक्सपेयर्ड लाइक शेप्स, हम्म, ठीक है, ये थ्रेड लाइक शेप ऐसे ऐसे। फिर तो इन्होंने क्या बताया, इनकी डिस्कवरी में क्या था कि ग्रॉस, ग्रास हॉपर, जो, जो घास पे जो कीड़े रहते हैं ना, इंसेक्ट्स, तो ग्रास हॉपर में क्या जो एक जनरेशन में से दूसरे जनरेशन में जीन्स थ्रू क्रोमोसोम्स ट्रांसफ़र होते हैं, सॉरी उल्टा बोला मैंने, क्रोमोसोम में से जीन्स ट्रांसफ़र होते हैं, ये उन्होंने, उन्होंने प्रूव किया, ठीक है। देन 1944 Oswald Avery, MacLean McCarthy and Colin MacLeod, इन्होंने क्या किया, except viruses all living organisms have DNA as genetic material. मतलब क्या बोलते हैं वो कि वायरस को छोड़ के, वायरस को छोड़ के बाकी जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है उन, उनमें क्या रहेगा, डीएनए रहेगा एज ए जेनेटिक मटेरियल। क्या बोल रहे हैं वो कि वायरस को छोड़ के every living, every living organism, ठीक है, एवरी, एवरी लिविंग ऑर्गेनिज्म, मतलब वायरस में क्या नहीं रहेगा, डीएनए नहीं रहेगा और लिविंग थिंग्स में डीएनए होगा। तो वायरस में डीएनए नहीं होगा तो वायरस में क्या होगा, सो वायरस में रहता है आर एन ए। वायरस में क्या रहता है? R N A, R N A, ठीक है, समझ में आ गया वायरस में क्या रहता है? आर एन ए। बोलो मेरे साथ, लर्न होना चाहिए। R N A, R N A का फुल फॉर्म क्या है? Ribose nucleic acid, ribose nucleic acid, ठीक है। ओके, आगे देखते हैं डिटेल में। देन 1961 में Francois Frank Francois Jacob and Jacques Monod and Jacques Modo Monod, इन्होंने क्या फाइंड आउट किया कि model for process of protein synthesis with the help of DNA in bacterial cells. क्या, क्या फाइंड किया कि प्रोटीन का सिंथेसिस कैसे करते हैं डीएनए, डीएनए के सेल, डीएनए बैक्टीरियल सेल्स के डीएनए में प्रोटीन सिंथेसिस कैसे होता है, इनकी, इनकी खोज की है। It help to uncover the genetic code hidden in DNA. DNA में जो कोड्स रहते हैं उनकी खोज की है, ठीक है। तो अभी हम, अभी आप बोलोगे कि मैम पहले डीएनए तो बताओ क्या, क्या होता है, तो नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं, ठीक है, चिंता नहीं करना। ओके, हाँ, ये देखिए, ये होता है डीएनए जो एवरी लिविंग ऑर्गेनिज्म में रहता है, ठीक है, एवरी, एवरी लिविंग ऑर्गेनिज्म में। तो पहले हमने क्या करना है कि डीएनए का फुल फॉर्म याद रखना है। डीएनए का फुल फॉर्म हमें याद रखना है। डीएनए का फुल फॉर्म क्या है? डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। तीन चार बार बोलो मेरे साथ, लर्न हो जाएगा। डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड, चलो जोर से बोलो, deoxyribonucleic acid, deoxyribonucleic acid. बोलो what is mean by DNA का फुल फॉर्म क्या है? तो डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। चलो वेरी गुड, पता है मुझे कि आप सबको अभी लर्न हो गया, ठीक है। तो डीएनए क्या रहता है कि ये डबल स्टैंडर्ड पार्ट, ये देखो ए, ये एक पार्ट, एक स्टैंड और ये दूसरा पार्ट। हम्म, ये देखो इस, इस डायग्राम में देखो पहली वाली ये एक हो गया ऐसे और ये सेकंड, इसके बीच में कुछ लाइंस है जो हमने पिछले डायग्राम में भी दिखाए थे, ठीक है। तो ये कैसे बना रहता है डीएनए, ये इधर दिखाती, ठीक है, ये एक स्ट्रैंड और ये डबल स्ट्रैंड। वेट, अच्छे से निकालती हूँ मैं इसको, इरेज कर लेती। ओके, हाँ, ये हो गया एक स्ट्रैंड और ये इसका दूसरा स्ट्रैंड, ठीक है। इसके बीच में ये लाइंस रहती है, तो इस लाइंस को क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोटाइड्स। इस लाइंस का नाम क्या है? न्यूक्लियोटाइड्स। और इस एक पार्ट में, इतने एक पार्ट में कितने लाइंस रहती है? तो टेन लाइंस रहती है। कितनी लाइंस? टेन लाइंस। और इस लाइंस को क्या बोलते हैं हम? न्यूक्लियोटाइड्स, ठीक है, न्यूक्लियोटाइड्स, न्यूक्लियोटाइड्स, ठीक है। तो ये न्यूक्लियोटाइड्स किससे बने रहते हैं? तो ये देखो, ये यहाँ पे है adenine, adenine, thiamine, guanine, cytosine. मतलब ये एक न्यूक्लियोटाइड, ये एक लाइन, ये एक लाइन में चार अलग-अलग यूनिट्स रहते हैं, adenine, thiamine, guanine, cytosine. A T, short में हम इसको कैसे याद रखेंगे? A T G C, A T G C. बोलो तीन चार बार, A T G C, A T G C, A T G C. Adenine, thiamine, guanine, cytosine, adenine, thiamine, guanine, cytosine, ठीक है। तो डीएनए समझ में आ गया। अगर डबल स्टैंडर्ड हेलिक्स है तो ये क्या है? डीएनए है। ये ऑल लिविंग थिंग्स में रहेगा एक्सेप्ट वायरसेस। मतलब अभी, अभी आया था कोरोना वायरस, वो क्या था? वायरस था, तो उसमें डीएनए रहेगा क्या? नहीं, तो इस, उसमें क्या रहता है? आरएनए रहता है, ठीक है। अभी देखो, अभी हम इस, इस स्लाइड में पढ़ेंगे आरएनए। क्या पढ़ेंगे? आरएनए। तो आरएनए का फुल फॉर्म वो भी याद रहना चाहिए। तो आरएनए का फुल फॉर्म क्या है? राइबोन्यूक्लिक एसिड। क्या है? Ribonucleic acid. आप बोल रहे हो होगे कि मैम ये तो हमारे बुक में अभी नहीं दिया है, लेकिन ये जो आगे, आगे है आपके बुक में तो इम्पोर्टेंट है कि आपको बेसिक कंसेप्ट्स क्लियर होने चाहिए, नहीं तो फिर आप क्या क्या समझोगे कि बोल रहे हैं आगे वाला M R N A, T R N A, R N A, तो आपको यही, यही पता नहीं कि what is meant by D N A, what is meant by R N A, ये कहाँ पे रहता है अपने बॉडी में। सिर्फ पढ़ते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं। तो हमको सिर्फ और सिर्फ रट्टाबाजी नहीं करनी है, तो हमको कंसेप्ट से करना है, सब कुछ कंसेप्ट। अगर कंसेप्ट अच्छे से क्लियर है तो फिर आप अपने आप से भी लिख सकते हैं पेपर में, ठीक है। इसीलिए हम इस फर्स्ट वाले वीडियो में सिर्फ बुक का थोड़ा सा ही पार्ट कवर करेंगे, ज़्यादातर हम बेसिक कंसेप्ट पे फोकस करेंगे, ठीक है। ओके, देन अभी क्या है, हम इसमें ribonucleic acid R N A, R N A में क्या रहता है, ये सिर्फ ये सिंगल स्ट्रैंड रहता है। अभी हमने देखा डीएनए में डबल स्ट्रैंड रहता है, ठीक है, तो इसमें आरएनए में ओनली सिंगल स्ट्रैंड, और इस, इसके ऊपर ही ऐसे न्यूक्लियोटाइड्स, न्यूक्लियोटाइड्स रहते हैं। ये जो लाइन है क्या है, न्यूक्लियोटाइड्स। तो अभी हमने क्या पढ़ा था कि डीएनए में क्या रहता है, ए टी जी सी रहता है, A T G C, right, चार बार बोला था हमने।
Adenine, thiamine, guanine, cytosine. तो आरएनए में क्या रहता है, इस थायमीन को हम ट्रांसफ़र कर देते, इसको हम हटा देते हैं, थायामिन को हटा देते हैं। तो थायामिन के जगह पे क्या क्या लगता है, यू, यू माने यूरासिल, यू माने यूरासिल। तो इसमें आरएनए में क्या रहता है, A U G C, A U G C, ठीक है। तो आरएनए क्या रहता है, सिंगल स्ट्रैंडेड, मतलब सिर्फ एक साइड में। तो अगर हम ऐसे सोच लो कि डीएनए को हम अगर, ये है डीएनए, ठीक है, double stranded, one strand this and one strand this. So अगर हम इसको ऐसे बीच में से काट लेते हैं तो फिर बन गया आरएनए, ठीक है, बिन बन गया। अगर हम ये सोच लो ऐसे कि काट लिया हमने इसको ऐसे, तो एक स्ट्रैंड बन गया, तो हम डीएनए से आरएनए बना सकते हैं। सेम वाइज हम आरएनए से डीएनए भी बना सकते हैं, ठीक है, वो बाद वाली कंसेप्ट है। तो इतना समझ में आ गया। ये ऐसा दिखता है राइबोन्यूक्लिक एसिड, ओके, ओनली ये देखो, ये ओनली सिंगल स्ट्रैंड है और इसके ऊपर ही न्यूक्लियोटाइड्स अटैच है। तो इसके न्यूक्लियोटाइड्स में क्या क्या रहेगा, क्या क्या रहेगा, adenine, uracil, guanine and cytosine, okay. Next slide देखते हैं अभी। हाँ, तो ये आपके बुक में दिया हुआ है, ये डायग्राम नहीं दी है, ये वाली डायग्राम, एक मिनट, ये क्या हो गया, पेन ले लेती हूँ, हाँ आ गया। हाँ, तो ये डायग्राम मैंने आपको सिर्फ समझाने के लिए दी है, ये और ये पार्ट आपके बुक का है, ठीक है। तो इसमें से कुछ बेसिक डेफिनेशन है वो बताऊंगी हाईलाइट करने के लिए, तो वो अंडरलाइन कर लेना, ठीक है। तो अभी हम क्या देखते हैं, transcription, translation and translocation, okay. So क्या बोलते हैं देखो, with the help of RNA the genes present in the form of DNA participate in the functioning of cell and thereby control the structure and functioning of the body. मतलब क्या, क्या बोलते हैं कि जो जीन्स में जो डीएनए और आरएनए रहता है उनकी हेल्प से, उनकी हेल्प से क्या, क्या करते हैं, structure and functioning of the body, कि बॉडी के किस पार्ट को कौन सा फंक्शन करना है। कि अगर ये जो डिसाइड नहीं रहता तो फिर क्या, क्या करता, नोज कुछ भी काम करता, आई का अभी तो स्पेसिफिक है, आई का काम क्या है, सिर्फ और सिर्फ सी करने का, मतलब सिर्फ और सिर्फ देखने का, ठीक है। और माउथ का क्या, क्या काम है, सिर्फ खाते रहना, खाते रहना, ठीक है, माउथ का काम। सी और आइज़ का काम क्या है कि देखते रहना इधर उधर। तो अगर हम, अगर ये स्पेसिफिक नहीं रहता, अगर ये डिसाइडेड नहीं रहता कि किसको कौन से काम करने, तो कोई कौन सा भी काम करता, तो ऐसे हमारी फंक्शनिंग अच्छे से चलती क्या? ऑब्वियसली नहीं चलती। तो तो ये जो ये है कि कौन सा फंक्शन किसको करना है, इसको कौन सा फंक्शन करना है, इसको कौन सा फंक्शन करना है, तो ये किसने डिसाइड किया? तो ये डिसाइड होता है आरएनए और डीएनए से कि कि आरएनए और डीएनए डीएनए से कि किस कौन किस फंक्शन कौन सा फंक्शन किस बॉडी पार्ट पार्ट को करना है, वो इंफॉर्मेशन उसमें फीडेड रहती है, ठीक है। आगे बोल देखते हैं, Information about protein synthesis is stored in the DNA and synthesis of appropriate proteins as per requirement is necessary for body. These proteins are synthesized by DNA through the RNA and this is called as a central dogma. So central dogma क्या है कि कुछ नहीं से ज़्यादा कुछ डिफ़िकल्ट कंसेप्ट नहीं है। नाम तो ऐसा इतना बड़ा दिखता है, what is meant by central dogma, oh my god, लेकिन इतना कुछ घबराने की चीज़ नहीं है। सिर्फ क्या है कि प्रोटीन सिंथेसिस, प्रोटीन सिंथेसिस, अभी ये नाम तो प्रोटीन तो आपको सभी को पता है what is meant by protein, हमारे बॉडी के बॉडी को लगता है। तो प्रोटीन हमारे बॉडी में बनता कैसे है, सिंथेसिस मतलब कि बनाना। तो सिंथेसिस कैसे होता है बॉडी में, डीएनए की और आरएनए और आरएनए की हेल्प से, उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं कि सेंट्रल डोगमा। ये देखो इसमें इसमें समझाया हुआ है, ये है डीएनए रेड कलर वाला, ये देखो एडेनिन, थायामिन, ग्वानिन, साइटोसिन, ठीक है, A T G C, A T G C, ये ठीक है। और ये डबल स्टैंडर्ड है, मतलब ये वन स्टैंड और ये सेकंड स्टैंड, ठीक है। तो डीएनए आप बोलोगे उधर उधर तो डीएनए ऐसा था तो डीएनए वैसा ही रहता, लेकिन ये सिर्फ ऐसे उन्होंने डायग्राम में समझाने के लिए दिया है, ठीक है। तो ये डीएनए है। तो डीएनए का अगर हम ट्रांसफॉर्मेशन आरएनए में करेंगे तो उस प्रोसेस को हम बोलेंगे ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है। और फिर आरएनए का अगर प्रोटीन में सिंथेसिस करेंगे तो उसको बोलते हैं ट्रांसलेशन। तो इस पूरी की पूरी प्रोसेस को, इन तीनों स्टेप्स को, फर्स्ट स्टेप, सेकंड स्टेप और थर्ड स्टेप, इन तीनों स्टेप्स को हम क्या बोलेंगे साथ में सेंट्रल डोगमा, ठीक है। तो अभी आप बोलोगे कि ये क्या है ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन, तो ये हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, क्योंकि अभी अगर वो पढ़ाने जाऊंगी तो फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, फिर आप बोर हो जाओगे, फिर आप बोलोगे कि मैम आपने एक ही वीडियो में सब कुछ समझा दिया। तो इसके लिए हम नेक्स्ट वीडियो में और बेहतरीन तरीके से समझेंगे, ठीक है। इस पार्ट में हमने क्या किया, सिर्फ बेसिक बेसिक कंसेप्ट ली, ठीक है, सेंट्रल डोगमा की कंसेप्ट, फिर आरएनए, डीएनए और कुछ साइंटिस्ट के बारे में जानकारी ली है, ठीक है। बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Till then stay tuned, okay. फिर अच्छे से पढ़ाई करो। बाय बाय बच्चों, बाय बाय। और एक काम की चीज़ कौन सी, अगर आपको सच में अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक लाइक करना, आपके फ्रेंड्स को भी सजेस्ट करना और सब्सक्राइब करना और शेयर भी करना, ठीक है। बाय।